मुल्टि फंक्शनल डिस्प्लेय MFT आता है जिस में इक माइलेज दिखाई जाती है जो की काड़ी की माइलेज खुद बताती है कि वह कितनी माइलेज है लेकिन उसमें देखा गया है कि वह कई पर माइलेज इतनी ज़्यादा हाई होती है कि AI certified car की mileage होती है उससे भी वो बढ़कर show करती है चलिए आज इसी के बारे में बात करते हैं कि ये mileage कितनी accurate होती है और इससे क्या अंदाजा लगाया जाए हेलो दोस्तो मैं सुर्जीत पाल आपका बहुत स्वागत करता हूँ Be Technical with Sandy के इस नए एपिसोड में दोस्तो मैंने खुद desire में ये चीज़ को notice किया है कि वो multifunctional display पर कई बार 33, 34, 35 तक भी mileage ले जाती है highway driving पर अच्छी तरह से car चलाते हुए लेकिन हम लोग जानते है उसकी certified mileage जो 28.4 है डीजल पे और ये चीज मरूती की कुछ और गाड़ियों में भी है जैसे कि बलीनो मेरे एक दोस्त से बात हुई जिसके पास बलीनो है उसने भी ये बोला कि उसकी 30 बतिस तक जो है mileage शो करने लगती है चलिए पहले इस बारे में बात करते हैं जो कारें बहुत ज़्यादा mileage शो करती है उनकी क्या accuracy है और फिर मैं आपको वो गाड़ी बताऊंगा जो मैंने एक और टेस्ट की और जिसमें विल्कुल accurate mileage आती है दोस्तो आजकल की कारों में electronic control unit जिसे ECU भी कहते हैं वो लगा होता है और ECU ही वो component है जो की mileage को calculate करता है calculate करने के लिए यह क्या करता है amount of fuel जो की cylinders में गया गाड़ी के engine में गया और उसकी speed और उसकी running इन तीनों चीज़ों को calculate करके वो एक idea लेता है कि गाड़ी कितनी mileage दे रही है और वही idea जो है आपको show किया जाता है तो जो ECU की दिखाई हुई average है उसको चलिए real time average से calculate करते हैं क्योंकि मैंने कई बार tank को full करके इस mileage को compare किया है तो मैं आपको बताता हूँ क्या क्या differences आए तो दोस्तों जब car ने 19-20 की mileage जो multifunctional display पे show की तो actual में real time mileage जो 16 की निकली जब 25-26 की mileage car ने show की तो actual mileage 22 के करीब निकली जब 28-30 के बीच में show की तो 25 के निकली और 30 से plus show करने पर 26-26 तक जो है real time mileage निकली तो दोस्तों हम लोग देख सकते हैं कि desire में ये चीज बहुत ज़्यादा वेरी करती है बहुत ज़्यादा फरक डालती है जो की mileage car show करती है या पिर जो real time mileage है तो क्या ये सूचा जाए कि जो mileage car show करती है वो बिल्कुल बेकार है नहीं दोस्तों ऐसा भी नहीं है क्योंकि इससे हमको पता चल जाता है कि जैसे हम कार चला रहे है कि माइलेज अच्छी दे रही है या बुरी दे रही है बेश्यकों वो बिल्कुल accurate show नहीं करती जितनी mileage real time है उससे हमेशना ज़्यादा ही show करती है लेकिन हमको idea दे देती है कि हम लोग अच्छी mileage में जा रहे हैं या फिर बहुत खराब mileage इस वक्त पा रहे हैं इसके इलावा मुझे एक बार XUV500 में भी टेस्टिंग का मौका मिला हम लोग काफी long drive पे गए थे वहाँ पे मैंने टेस्ट किया तो मैंने XUV500 का यही पाया कि उसकी जो mileage show होती है वही mileage ही लगबग जो है real time है सरफ आदा किलोमीटर का difference दो बार में निकला उपर या नीचे का इससे ज़्यादा difference नहीं निकला तो चलिए अभी मैं आपको बताता हूँ आपने खुद कैसे टेस्ट करना है आपने खुद अपनी कार की mileage को कैसे पाना है सबसे पहले तो आप क्या करिए कि टैंक को फुल करिए और टैंक को फुल करते समय ही आपका trip meter है जो कार का A या B कोई भी दोनों में से एक उसको 00 कर दीजिए उसको clear कर दीजिए उसके साथ जो आपका mileage शो करने वाला meter है ठीक है उसको भी जो है clear कर दीजिए उसके बाद अपनी कार को चलाईए जब तक कि बाद आपके जितने liters fuel डला और जितने kilometers आपकी गाड़ी चली उसको divide कर दीजिए आपकी 600 km जो है गाड़ी चली और आपने 27 liter fuel जब refill किया दुबारा से तो डाला तो उसको divide केजिए 600 divided by 27 तो वो बन गया 22.2 की mileage जो है लगबग 22 km की mileage निकली और आप अपनी जो है गाड़ी की mileage है जो ECU आपको बता रहा है वो भी चेक कर लीजे तो आपको पता चल जाएगा कितना difference है कितनी real time mileage आपकी गाड़ी ने दी है और कितना ही आपने जो है ECU आपको बता रहा है दोस्तो इसको एक बार में ही idea नहीं लग सकता आपको तीन चार पांच बार करके देखना पड़ेगा क्योंकि आपकी city की mileage अलग होती है highway की mileage अलग होती है city और highway दोनों पे अगर आपने same fuel tank में गाड़ी को यूज किया है तो mileage जो है अलग आएगी तो दोस्तो इस तरह से आप जो है अपनी mileage को निकाल सकते हैं अपनी real time mileage को पास सकते हैं और देख सकते हैं कि आपके पास जो भी petrol या डीजल कार है वो actual real time mileage कितनी दे रही है और अगर आपकी गाड़ी में ECU की mileage शो हो रही है तो वो accurate है या नहीं है आप किसी भी कार में इसको test कर सकते हैं दोस्तो एक poll आज भी मैं add कर रहा हूँ यहां पे ऊपर आपको दिखाई दे जाएगा i button तो इसमें आप यह बताईए कि आपकी गाड़ी की जो ECU है mileage है जो कार mileage शो करती है वो accurate है या नहीं है अगर है तो हाँ पे दबाईए yes पे दबाईए अगर नहीं है तो no पे दबाईए इसके इलावा दोस्तो इन दोनों वीडियो को चेक करना मत भूलिएगा और अगर आपने subscribe नहीं किया तो आप इस यहां पे icon को click करके यह round सा icon है जो वी टेक्निकल वी सेंडी के लोगों के साथ इस पे click करके आप इस चैनल को subscribe भी कर सकते हैं thank you दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए बने रहे हमारे चैनल के साथ मिलते एंगली वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार